री एजुकेशन की इस प्लेट फाम पर यदि आप नहीं हो तो किरपया चैनल को लाइक, सेर और सब्सक्राइब शरूर करें नमस्कार दोस्तों री एजुकेशन एकवी में आप से भी लोगों का स्वाकत है और आज के इस सत्र में हम लोग सेंसर्शिप के बारे में अध्यन करेंगे वास्तों में सेंसर्शिप टापिक बरतमान समय में इस कारण से भी महत्रपूर हो जाता है कि वालिपूट के एक फिल्म के रिलीज होने के समय पर फिल्माए गई एक गीत के दौरान अभीनेत्री के पहने गए परिधान को लेकर के आपस में असाहमती हो गई है इस पे अलगरे तरीके के किर्दिया प्रतिक्रियाए जो वेक्त हो रही है इस पे आलोचना इसका दिया जा रहा है तो इन बरतमान के समसामरिक घर्णा करम के प्रिष्ट भूमे में हम लोग थोड़ा सा सेंसर्शिफ को समझने का प्रियास करेंगे और यह देखेंगे कि censorship का क्रियानमेट किन agencies के बादेंसे होता है इसके बाद यह देखेंगे कि यह जो एजेंसियां है वो किस हद तक censorship के भावना को क्रियानमेट करने में सफल होती है क्या वास्तों में यह एजंसियां परियाप्त रूप से अपना कारे कर रही है या नहीं इसमें क्या सुधार होने चाहिए और निस्कर्स चुकि जब भी कोई टापिक या कोई घटना क्रम होता आया तो उसे संबंधिक जो संस्थागत व्यवस्थाना ही होती है हुए हमेशा से चर्चा का विशे वनती है और उसे संबंधिक सवाल में परिक्षा में पूछा जाता है तो हम यहां पर इस बात का जिक्र करना उचित नहीं समझते हैं कि इस परिधान को लेकर कि जो परिचर्चा आलोचना आरोब प्रतियाओफ हो रहे हैं वह कहां तक उचि कि अनुसार किस तरीके से प्रतिवंध होते हैं और यह प्रतिवंध कहां तक उचित होते हैं इसका क्रियार्में किस एजन्सी के माध्यम से होता है इन्हें के प्रिष्ट भूमी में हम लोग सेंसर्चिप के बारे में जो है देखेंगे और सेंसर्चिप को समझते हुए पर और बनाएगे ब्यवस्था के आधार पर किसी भी क्रियेशन का चाहे वो आडियो हो वीडियो हो टेक्स्ट हो इसका परिक्षण करती है और परिक्षणों परांती यह दिवहां निर्धारिद किये गे मुल्य और मानकू पर खारा उतरता है तो उसे सर्टिफाइड करती है यानि कि उसको परमारपत्र देती है जिससे वो सामाजिक छेत्र में या जो सोसल डोमेन में पहुंचने के योगी हो जाता है यहे कुछ परक्रिया फिल्मों की छेत्र में भी अपनाई जाती है और फिल्मों के छेत्र में अपनाने के लिए जो एक संस्थागत ब्यवस्था बनाई गई है वो सिनेमेटो ग्राफी आएक्ट 1902 के अंतर्गत अस्थापित किया गया है जिसे बरतमान समय में CVFC यानि की Central Board of Film Certification कहा जाता है जिसे पहले जो है Certification के अस्थाम पर सेंसर सब्द कपडियों किया जाता था 1983 इस भी तक अस्थापित होनी के बाद यह है केंद्रिये फिल्म सेंसर बोर्ड कहलाता था और आज की डेट में इसे केंद्रिये फिल्म प्रमारन बोर्ड कहा जाता है हाला कि अभी भी बेवारी कस्तर पर इसे सेंसर बोर्ड से पास होना ही बता जाता है और दूसरी महात्रपूर्ट जो एजनसी है वो है भारती प्रेश परिशन इसके अस्थापना भारती प्रेश परिशन अधिनियम उनिस्वाठाथर के अंतरगत किया गया है इसके अलामा आप देखेंगे IPC और CRPC की विधाराएं हैं इसके साथ साथ केवल टेलिविजन नेट होती है जिसे कंटेंट जो है मुल्य और मानकों के आधार पर ही लोगों तक पहुंसके तो यह कुल मिला करके कुछ एजनसियां हैं जो सेंसर के रूप में काम करते हैं कहने कातार पर एक बिभिन प्रकार के कंटेंट को देखती हैं उसका परिक्षा करती हैं जाज करती हैं जब वो मुल्य और मानकों पर खरा उतरता है तब उसे जो है सोसल डोमेन में जाने की अनुमत ही होती है रही बात फिल्म के संदर्व का तो फिल्मों के लिए जो है सीबी एपसी बर्टमा समय में कारे कर रहा है जिसके अस्थापना सिनेमेटोग्राफी एक्ट 1902 बामन के 1678 क के अंधर जो है भार्तिक प्रिश्वरीस्थक की अस्थापना की गयी है और यह है देख ता है कि जो मीडिया के कंटेंट है न्यूज केंटेंट है इसकी जाच परकरता है और इसके बाद वह बिग्यापनों की विजानच करता है जिससे वह कंटेंट उसकी थ्रोब सामा तो ऐसे मुद्राले के वर्ट जारी किया जा सकता है उसके सामागरियों को जब्त किया सकता है उसके प्रतिवन्द लगाए जा सकता है इत्याद की कारणाई के भागी इस तरफर पुलिस इत्याद के द्वारा की जाती है इसके अलावा केबल के भी नेटवर्क होते हैं जो बिवन्द प्रकार के बने हुए कंटेंट को देखते हैं परिछर करते हैं उसके फिल्टर करने का भी काम उसके अस्तर प्रतिया जाता है ताकि सोचली ऐसे कंटेंट न पहुंच पाए जो आयू के अनुसार या सामाजिक विर्द हो तो यह सारे एजेंसियां हैं जो अलग-अलग प्रकार की क्रियेशन, कंटेंट, फिल्म, डाकुमेंटरी द्यादिका परिक्षर करते हैं जिससे वह कंटेंट अपने सही सुरूप में लोगों के भावना के अनुसार सामाजिक छेतर में पहुंच सके तो यह जिसको आप कह सकते हैं कि उपर कई बार आति बादिता का आरूप नगाया गया है एक चर्चा 2003 का है एक निर्माता और निर्देशक रहे हैं जिनोंने ट्रांस सेक्ष्वल सब्जेक्ट पर एक फिल्म बनाई थी जिसका नाम था दपिंक मिरर उस फिल्म का नाम था दपिंक मिरर इस फिल्म को ट्रांस सेक्ष्वल सब्जेक्ट पर बनाया गया था कि तो सेंसर बोट से या सीवी अपसी के अस्तर से यह सेटिफाइड नहीं हो पाई और इसके ऊपर आपति जैनक तथा अश्रीर होने का आरोप लगाया गया हाला कि यह अलग-अलग आउसरों पर एक मेन स्ट्रीम प्लेट फार्म के रूप में नहीं बल्कि साइट के रूप में यह अलग-अलग अलग-अलग आउसरों पर इसे फिल्माया गया दिखाया गया जिसने काफिक कुछ सराहना भी बटोबने कार्य किया तो इस आधार पर कभी-कभी अतिवाजिता का आरोप लगा समाज का जिससे संब्ध कुछ संदेश समाज को प्रेसित किये जा सकते हैं वह नहीं प्रेसित हो पाते हैं ऐसा कुछ इसकी उपर आरोप लगाए जाता है इसी तरी किसे 2001 में एक फिल्म अटैक के उपर युद्वर सांती बनाई गई थी जिस पर भी जो है सेंसर बोर्ट कैच चलाई और बात में वह कोट का सहारा लिया कोट से इसे जो है और इस प्रकार की कटावतियों को गलत बताया गया अर्थात वहां से वह पास हो जाता है तो कुल्पिला करके अगर इन दोनों ही प्रिश्ट भूम को देखो तो एक तरफ अतिबाधिता का आरोप लगता है और तो निश्चित तवरपाग जो मूल्य और मानख है जो इसको इस्तापित करने की भावना है वह क्रियानबित नहीं हो पाती है इसी तरीके से अगर हम यह चीज़ यह देखें कि कंटेंट जो बन रहे हैं जो सिंसर बोट से या स्वी एपसी के थ्रो आगे बढ़ रहे हैं व लहां पर इस तरीके के कंटेंट बनाए जाते रहे हैं और उनका प्रदर्शन किया जाता रहा है तो इस तरीके से सि realism में कहीं न कहीं कुछ परिबरतन किया हो सकता है जिससे सामाजी के असले बहुत बन रहे हैं वह इस दाइरे में लाइशा सकी है ताकि कोई भी कंटेंट जो किसी भी चाहर दिवारी से बाहर सोसली या सामाजिक जो छेत में जाता है वो उसे निस्चित तोर पर किसी ने किसी प्रक्रिया के माध्यम से गुजर्बना पड़े जिससे मुल्य और मांगों पर आधारित ही कंटेंट समाज में पहुंच सके और एक सामाजिक और नईतिक जो मुल्य को स्थाफित करने में सफ़ल हो सके तो कुल मिला करके हम लोगों ने ये देखा कि किसे भी प्रकार की कंटेंट की जांच पड़ताल की जो बेवस्था होती है संस्था का तूप में वो संसर्शिप कहलाती है और इसको क्रियानबित करने के लिए तीन-चार एजेंसियां जो बनाईगी जिसमें कुछ रूल्स रेगलेशन आईपीसी और सी आपीसी संसर्शिप करती है फिर भी सिवी अपसी जो की फिल्म और डाकुमेंटरी त्यादी से संसर्शिप करती है उसके परदर्शन से पूर जांच परताल की प्रक्रिय आपको अपनाता है लेकिन उस पर भी विभिन आधारों पर जैसा आपने देखा कि कई बार आरोग लगाए जाते रहे हैं और उससे हट करके उस पर या उस तरीके के कंटेंट को में स्ट्रीम प्लेटफार्म से अलावा अलगलग आयप पर अलगलग साइट्स पर चलाए ज कि पर प्रियास करना होगा, जिसे इस तरीके क에 कंटेंट समाज में एक निष्चित मारत के आधार पर ही पहुंसके 충श सही तरीके से पहुँच सके हाला कि इसके संदर्व में IT8-2000 बनाया गया है जिसमें 2021 में संसूधन भी किया गया है जिसे जारतर या संकाली रूप में या नए नए जो तरीके आ रहे हैं उनको इंदायरों में लाया जा रहा है तो जो भी सरकार के अस्तर पर प्रयास किया रहे हैं उसको और भी संस्था का तुरूप में और भी प्रभा भी बनानी किया हो सकता है ताकि किसी भी प्रकार से ऐसे content समाज में ना पहुंच सके और जो CBFC या अलग-अलग एजेंसियां censorship के लिए बनाई गई है वह अपनी भावना और समाज में उन मुल्यों को कहुचा सके जिससे कि एक सुस्त समाज का निर्मान हो सके तो कहीं न कहीं हमें यह देखना होगा कि जब हमारे देश में एजेंसियां बनाई गए हैं तो कोई content का परिप्षण करे और परिप्षणों परांधी स समाज में जाए और लोगों को इस तरीके के प्रक्रिया पर जो है कॉपरेट करना चाहिए ताकि समाज में सांथी बैस्था भरी रहे भावना इस्थापित हो सके मुल्यों मांकों तथा नेदित्ता पर आधारित समाज का निर्मान किया जाना संभव हो सके तो उमीद करते ह हैं कि यह संचीत सेसन आप लोगों को अच्छा लगा होगा पूरा अगले लेचर में कुछ नहीं जानकारी के साथ कुछ नहीं टापिक साथ मिलेगे तब तक के लिए नमस्कार